Mutual fund investments are subject to market risk. Read all scheme related documents carefully.
Mutual fund में निवेश अमीर बनने के लिए करें। इसका मतलब यह है कि कई इसमें हम क्या क्या बताएंगे आज, इस पर भी चर्चा करेंगे कि पहली चीज़ तो कि हर एक आदमी के लिए अमीर बनने के लिए रकम जो है अलग अलग होती है। कोई फार्मूला किसी व्यक्ति के लिए एक बराबर नहीं बैठ सकता कि एक आदमी के लिए एक ही अमाउंट होगा कि वो रिच हो जाएगा। जिसकी आज के समय में जो पोजीशन है, फाइनेंशियल स्टेटस है, आगे आने वाले टाइम पे वो उससे अच्छी फाइनेंशियल पोजीशन चाहेगा। तो इसमें दूसरी चीज़ ये चर्चा करेंगे, हम दो फंड्स के नाम लेंगे। पहली चीज़ तो मैं बता रहा हूँ कि उनके हिसाब से क्या पोजीशन है, लेकिन मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि मैं उन फंड्स को रेकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि पिछला रिटर्न जो है, पिछले रिटर्न की गारंटी तो है कितना आ चुका, लेकिन आगे वो ऐसे ही परफॉर्म करेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो कोई ये ना समझे कि मैं रेकमेंड कर रहा हूँ कि ये फंड्स जा करके आप ले लीजिए। कई लोग कहते हैं कि रिटर्न नहीं आते म्यूचुअल फंड में, उन लोगों का भ्रम रहता, इसलिए मैं उन दो फंड्स का नाम लूँगा। ऐसे कई फंड्स हैं, मैं उन सारे के नाम तो नहीं ले सकता हूँ, पूरे काफ़ी टाइम लग जाएगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। तो दो फंड्स का नाम लेंगे। अगर पूरा वीडियो आप पूरी गंभीरतापूर्वक देखेंगे तो आपके कई डाउट्स क्लियर होंगे। मान लीजिए मिस्टर ए हैं, इन्होंने आज से 25 साल पहले डिसाइड किया था कि मेरे पास 2 करोड़ रुपए हों तो मैं अमीर बनूंगा। 2 करोड़ रुपए हों उनके पास तो वो 25 साल बाद अमीर बन जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि 25 साल बाद, आज से 25 साल पहले अगर उन्होंने कल्पना की होगी, 2023 चल रहा है इस समय, सितंबर 2023, यानी कि जो है सितंबर 8 में उन्होंने सोचा होगा कि हमारे पास 2 करोड़ रुपए हों, उस समय के लिए कि उनके पास 2 करोड़ रुपए हैं तब वो अमीर होते। आज के लिए नहीं कि 2023 में सितंबर 23 में अगर उनके पास 2 करोड़ रुपए हों तो वो अमीर होते, ऐसा नहीं है। क्योंकि आज के समय में अगर कोई सिटी समय रहता है तो उसकी करोड़पति की हैसियत ऐसे ही होती है। तो इसलिए कोई इस भ्रम में न रहे कि हाँ अगर उस समय 2 करोड़ रुपए होते तो आज की डेट में वो करोड़पति हो जाते। अगर 7% इन्फ्लेशन रेट माना जाए तो आज के समय उसी 2 करोड़ रुपए की वैल्यू जो है आपकी है 10,85,00,653 रुपए, 10,85,48,653, 10 करोड़ 48 लाख 10 करोड़ 85 हजार 10 करोड़ सॉरी 10,85,48,653 रुपए आज उनके पास होते तब वो अमीर कहे जाते। और आज के समय में अगर किसी के पास 10 CR rupees हैं, 10 करोड़ रुपए हैं, 11 करोड़, तो वाकई में अमीर माना जाता है।
कि वो धन संपत्ति से परिपूर्ण व्यक्ति है। तो इसके लिए इनको क्या करना था, उस समय प्लानिंग की जाती या आज के समय से प्लान, उस समय इनको अगर कैलकुलेट किया जाता 15% रिटर्न माने जाते कि 15% रिटर्न अगर आएगा, कंसिस्टेंट रिटर्न, किसी साल ज़्यादा आएगा किसी साल कम आएगा, तो उस समय इनको टोटल एक SIP करनी पड़ती 32,000 रुपये की, ये 33,053 रुपये की, 33,053 रुपीज़ की एक SIP करनी चल पड़ती। यानी कि आप ये मान लीजिए 11-11 हज़ार रुपये की 3 SIP करनी होती, 3 SIP करते तब इनका ये लक्ष्य 10 करोड़ 85 लाख का जो है हासिल हो जाता है। अब कई लोगों का सवाल ये होता है कि इतना लक्ष्य नहीं हासिल होगा, 15% का रिटर्न नहीं आने वाला है। हमारा बताने का उद्देश्य ये है सभी लोगों की कि म्यूचुअल फंड में पैसा आप हमेशा लंबे टाइम के लिए निवेश करें। अगर कोई चाहे कि हम म्यूचुअल फंड में निवेश करके साल दो साल में जो है करोड़पति बन जाए, अमीर बन जाएंगे, नहीं बन पाएंगे, क्योंकि अमीर बनने का लक्ष्य 1-2 दिन में नहीं है कि 2-4 महीने में हो जाए। तो 25 साल का इन्होंने लक्ष्य लिया है, 25 साल में इनके पास 25 साल बाद जो इनका 10 करोड़ 85 लाख का लक्ष्य है उसके लिए टोटल 33,000 रुपए की SIP करनी थी। मान लीजिए इन्होंने 3 फंड्स में 11-11 हज़ार रुपए की SIP की है, 3 फंड्स में 11-11 हज़ार रुपए की SIP कर दे कि मेरे पास जो है टोटल जो है हमारा लक्ष्य 10 करोड़ 85 लाख का हासिल हो जाएगा, 15% के हिसाब से बड़ी आसानी से हासिल हो जाएगा। तो अब मैं 2 फंड्स के नाम बता रहा हूं और उनमें पैसा अगर लगाए होते ये सितंबर 2008 से अपनी SIP 10-10 11-11 हज़ार की शुरू की होते, मैंने सिर्फ 10-10 हज़ार का इसमें एग्जाम्पल लिया है इलस्ट्रेशन के लिए कि आसानी हो जाए कैलकुलेशन के लिए। वैसे अगर 11,000 लेते तो मुझे कैलकुलेशन करने में बड़ी दिक्कत हो जाती, सभी लोग कंफ्यूज भी हो जाते। तो 25 साल में जब 10,000 रुपये जमा करते हर मंथ, तो इनका जमा होता जा करके 30-30 लाख रुपए हर एक फंड्स में, यानी कि टोटल 90 लाख रुपए जमा होता, उसकी वैल्यू जो है 10 करोड़ 85 लाख रुपए 25 साल में होती। लेकिन अब देखिए, मैं वहीं तक फंड बताऊंगा जहां तक इनका गोल अचीव हो रहा है। हो सकता है 1-2 में ही अचीव हो गया हो। आप चाहें ये, और ये हमारे इमेजिनरी रिटर्न नहीं है, काल्पनिक रिटर्न नहीं है। आप चाहें तो इसके रिटर्न जो है फंड्स में जा करके फैक्ट शीट या गूगल पे जहां से चाहें चेक कर लें, इन फंड्स ने इतने रिटर्न दिए हैं। पहला आप लीजिए HDFC का फ्लेक्सी कैप फंड, HDFC का फ्लैक्सी कैप फंड है, इसमें अगर 10,000 रुपये की SIP सितंबर 2008 से शुरू होती तो आज के समय तक टोटल 30 लाख रुपए जमा होता है और उसकी वैल्यू आज के समय में 6,10,63,000 रुपए है। फ्लैक्सी कैप फंड बहुत ज़्यादा रिस्की नहीं है, मॉडरेट रिस्क है इसमें। स्मॉल कैप या सेक्टोरियल फंड की तरह नहीं कि बहुत ज़्यादा रिस्की हो। इसका अगर एवरेज रिटर्न देखेंगे, ईयरली रिटर्न 19% का आ रहा है, जबकि हम लोग जो है 15% का ही कैलकुलेशन लेते हैं। कई लोगों के दिमाग में आते हैं कि 15% रिटर्न नहीं आते, तो आप देखिए 25 साल में 19% का रिटर्न इसमें आ रहा है। दूसरा आप ले लीजिए निप्पॉन का ग्रोथ फंड, जो कि मिड कैप कैटेगरी का फंड है। निप्पॉन का नाम पहले रिलायंस म्यूचुअल फंड कंपनी होता था, ये तो निप्पॉन ने अभी टेक ओवर किया, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। वर्तमान में इसका नाम निप्पॉन म्यूचुअल फंड है। इसमें अगर 10,000 की SIP इसमें भी चल रही होती तो 25 साल में जमा तो वही 3 लाख रुपए, 30 लाख रुपए होगा, जिसकी वैल्यूएशन आज के समय में जो है 8,99,71,548 रुपए है। और जबकि इनका लक्ष्य था कि जो है 10 करोड़ 85 लाख रुपए हों, लेकिन अगर इन दो फंड्स में ही देखा जाए तो टोटल नियर अबाउट 16 करोड़ रुपए इनके पास इकट्ठे हो रहे हैं। ये वास्तविक रिटर्न है, ना कि जो है सिर्फ इमेजिनरी रिटर्न नहीं, काल्पनिक रिटर्न नहीं। आप चाहें तो इसको चेक कर सकते हैं। इसलिए अगर आपका लक्ष्य लंबा है, गोल लंबा है, तो आपके लक्ष्य जरूर हासिल होंगे, चाहे जो भी गोल डिसाइड करें, जिस भी तरीके करें। तो म्यूचुअल फंड के विषय में कभी भी ये कंफ्यूजन मत रखिए कि लॉन्ग टर्म में मेरे रिटर्न नहीं आएंगे। लॉन्ग टर्म में आपके रिटर्न सब कहीं से अच्छे बनेंगे। हाँ, अगर कोई चाहे कि हम साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल में करोड़पति अमीर बन जाएं, अमीर की बात हो रही, करोड़पति की बात नहीं हो रही, क्योंकि हर एक व्यक्ति की अमीर बनने की या उसके लिए पैसे की वैल्यू अलग अलग होती है। तो आज हमने चर्चा किया है कि म्यूचुअल फंड में निवेश से अमीर कैसे बने। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial with Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया है, अवश्य सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।